है नमस्कार दोस्तों सुवागता है आप सभी का आपके अपने चैनल पर तो दोस्तों आज की वीडियो में आपकी लेक्सर नमबर 31 इंक्रिमेंट या डिक्रिमेंट एंपर्शिंटेश अब इवाले हो लेंगे यह त्रतिसत में परतिसत में बढ़ोतरी या फिर पढ़ोतरी पहला क्वेस्टन आपके सामने देखो, हम जैसे करें कि आपको शाजी जी जी समझेना जाएगी, तो देखो यहां, एक और दस परसेंट बढ़ाया गया है, और बीक और बीस परसेंट घटाया गया, तब चेंज इन परसेंटेज, हिंदी वाले लिखनो, और परिवर्तन कितन आप होगा, फाजर पहले हिंदी के कोल्टिंग बता देखो, तो यहां पे लेकिलो पहले, तिकर यहां पो लेकिलो अब जाज़ उतपा देखो, मतलब चेंज करने से पहले चेंज करने के एक बार, आज आज़ा बाट का गोर करना देखो, पहले मैं आपको बता दूँ कि ज जब वो आपको बढ़ाने का बोलेना तब आप ये बोलना है कि सुरू में वह दस थी तो बढ़ाने का बोले है तुपर वाले को जोड़ दो इसमें दोनों को जोड़ा तो यहां पर कितना आगा जा रहा मतलब 10 से 11 हुआ बात समझ में आई या नहीं है दोर दोर आई कि निए यहां पर दीये हमें घटामे का बूल देता है हमकरते हैं यहां पर स horrend हैं तोरोमित नीचे वाला है नो वो शुरूर आड़ ऑ़लिवार कि आधाउ खवे siya पीजे और ग़ना होगा यहां और पहले दस था अब एक वर बढ़ गया नहीं चाहए वियाắदप डिखते हैं पात का गोहर करना नीचे देखो 5 है जो यहां पर 10 ताब 10 है, अब यहंपे तो बढ़ह तरही हो रही थी तो एक हमने जो डिये लिए यहां पर बट बट आया जा रहा है ,थ 15 मेंसे आपकी एत गट जा, तो बतना५रा है अभी मेरी बात को ध्यान से सुना अब देखो हमने यहां पर पहले सक्सेशिव लगाया A पे और बाद में हमने सक्सेशिव लगाया किस पे B पे बात समझ में आ रही है कि नहीं यहां पर A पर लग रहा है कुछ चीज़ यहां पर लग रहा है B के लिए तब क्या होता है देखो यहां पर A है यहां पर B है दोनों अलग अलग है यह अलग है अलग हो तब आप इन दोनों को गुना कर लो 10 पंजे कितना होगा आपको पत्सास समझ में आरा है कुछ गोर करना ठीक है और 11 का इन को भी आप गुना कर लो यहां गुना चेन प्रोसेस होगी, दोई साई डूई वही साई डूई, ग्यारा चोपे कितना हुआ बच्छे, चवालिस अभी देखो, यहां पर कुछ कट चंट रहा है, काटोगे तो यहां पर आप बोलोगे किसर जी 25 आ गया, यहां पर आप काटके बोलोगे किसर जी 25 आ गया, अभी देखो 25 से आपका 25 आ चुका है, कितना गट चुका है, तीन, पहले 25 था, पहले कितना था बच्छे, और अब कि के चार देगा तो तीन चौके बारह परसंटेज आपको क्या हो जाईगी कमी कमी क्यो है चूंकि देखो यहाँ पर कम हो रहा है तो कमी और यह दिबड़ जायत रिद्धी बस हो गया इंकरिमेंट डिकरिमेंट यही है ठीक है नॉर्मल बात आपको यह समझ में आ रहे हैं और मैं बोल रहा हूं बहुत जरूरी चीज है इस पर हम दावे के साथ बोल सकते हैं मैथेमेटिक्स कोई भी पर जिसमें यह आपके एक्जाम में दो से तीन बार काम आएगा कोई भी मैं बोल रहा हूं कोई सब यह एक्जाम हो जहां पे उना थेमेटिक्स पुछा जाता है समझ रहे हो ना आप कि नहीं समझें साहे बेंकिंग हो यह जरूरी चीज है इस पर आप अपनी पकड़ बना लो आगे चलना चाहेंगे सी को देखो पचास परसंटेज तीर का चिन में उपर की साइड किय क्या है एरो का साइड इस बार इंग्लिस में बताएंगे ठीक है तो उपर की साइड मतलब बढ़ रहा है इंक्रिमेंट हुआ है ठीक है अगला है डी में 40% एरो का साइड निचे की साइड है ठीक है तो इसका मतलब डिक्रिमेंट हुआ है परसंटेज चेंज पूसरा में य तो त्यारे बच्चों आप बोलोगे old और आप बोलोगे new ये इंग्लिस वालों के लिए इंग्लिस वाले से नाम लिखने लिखना चाहें तो से के लिए जो 50% आपका बड़ा हुआ 50% की विल्जी हो थी एक बट्टे दो याम पहले दो थी बड़ा यह तो दो में एक जोड़ दो रही कितने हुआ बच्चे थी अभी आज़ा उड़ी दी में देखो यह बोला दया 40% 40% की विल्जी हो थी यह दो बट्टे पांच देखो पांच में से दो आपका गट गया तो अब कितना बचा तीन बचा क्योंकि ये निचे के साइन है ना तीर काचिन इसलिए बठा दिया अब ये आप ऐसे लाइन कीज़ दोगे सी है डी डी यानि कि दोनों वाला को लगा है कुछ कंट चंट रहा है इदर उदर से दिल्कुल नहीं कट रहा तीका ना इस साइड वालों से इस साइड वाला कोई भी कट रहा है नहीं कर रहा तो उना करा दो तांस दोनी दस तो फाइब जा टैन थरी थरी जा नाइन यानि कि आपके पास स्टार्टिंग में इसको आप ऐसे भी बॉल सकते हो इसको आप आई एन आई टी आई एल इसको आप इनिशिल बॉल सकते हो इसको आप फाइनल भी बॉल सकते हो इसको आप बॉल्ड बॉल सकते हो इसको आप बिफॉर बॉल सकते हो इसको आप अप्टर बॉल सकते हो समझ गई वो आपका याग के वालिन है बस आपको समझ मैंना जाए कि पहले वेल्यू यह थी अब वेल्यू यह है बाद समझ में आ चुकी होगी कैसे देखो नीचे वाला पहले वाला तो नीचे वाला एजिटरी जाता है यह यदि इंक्रिमेंट हो रहा है तो उपर वाले को कि अधू फर फैने को वेल्डम है कम हो एक मित्वार है कम हुआ है कम हुआ हम बतलब गैक्रिमेंट पर यह इऐगा यहां पर डिक्री परहरे हों टोल्ट्रीमेंट परसेंट यहें बिखेंट एक पर से कम हुआ लगएwe निकालना, परतिसाथ हमेंसा सोपन, जीरो से जीरो केंसिल, एक में एक का भागए, एक बार, दस से गुना हैंगे, 10 परसंटेज विल बी यूर राइट अंजरो, इस कुछिस्टन, और 10 परसंट ये क्या है, ये है, बच्चे डिक्रीमेट, मैं इतना आराम से, इसलिए बता रहा हूँ कि हर जो चीज है, वो आपके दिमाग तक पहुंच जाए, आगे चलेंगे अब हम, ठीक है, आगे आजब, तो प्यारे बच्चों आगे देखो, आएट मतलब English वालो rectangle, in a rectangle, length, length में increment किया गया, length में, sorry, decrement किया गया, कितने का, 10% का, और जो आपकी ब्रैथ यानि कि छोड़ा ये आपका L है मतलब लें ये आपका B है यानि कि ब्रैथ इसमें 30% ये किया गया है अब कोई दिक्कत है क्या नहीं है क्योंकि जो इसका एरिया होता है उसका फॉर्मूला होता है L into B आज़ो बच्चों आप L के लिए बताओगे L कितना है L 10% डिक्रीज हो रहा है एक बटे दस यही तो है तो यानि कि पहले दस था अब डिक्रीमेंट हो रहा है मतलब एक कम हो गया दस ले तो कितना है या नो अभी क्या है B ठीक है B में क्या 30% 30% की वेलियो क्या होती है तीन अब टे दस और वो भी है क्योंकि यह इंक्रीमेंट है तो पहले दस था दस में तीन और बट गए यानि कि कितना हो गया बच्चे 13 अभी बताओ कोई दिक्क्रत बताओँ अब आप मुझे बताओ तो एरिया इसका क्या होता है आल फो लोगे सर एल इंटूबी इन दोनों को गुना गराओ तो दस गुना तस कितना हो गया हंड्रेट ठीक है और 13 नमे कितना हो गया 117 बात समझ में आई कि नहीं है अभी बताओ शेतर पल पहले कितना था 100 अभी कितना है 117 कितना जादा बढ़ गया यानि कि यहां के आप इंक्रिमेंट बताओगे इंक्रिमेंट परसंटेज कितना हो गया बच्चे आप बलोगे सर जी 17 जादा हो चुका है कहां से बढ़ा है यह 100 से मल्टिबलाइम ओलवेज 100 लगता ही है 100 से 100 केंसिल 17 परसंटेज विल बी और राइट आंसर ओ बात समझ में आच चुकी होगी मैं पूरी कोशिस कर रहा हूं कि मैं हिंदी इंग्लिस जो दोनु हमारे स्टुडेंट है दोनों को यह अच्छे से समझ में आजए आगे चलने की कोशिस करेंगे कोशिस क्या करेंगे मुल्य मतलब इंगलिस वालों प्राइस प्राइस को आपको कितना बढ़ा दिया गए 16 टू वाई 3 ठीक है न 16 से 2 प्रते 3 इसको बढ़ा दिया गया समझ गए और खपत को खपत मतलब कंसप्सन पी टी आई ओन इसको बोलते हैं आपको पता है एक्सपैंडिटिचर यह मैंने नीचे लिख रहा है प्राइस यह होता है इसको आपने 16-12 परसंटेज्स गटा दिया अभी देखो आपको एक मातर फॉर्मूला था प्राइस मुना कंसप्सन बराबर होता है एक्सपेंस इसको आप याद रखना हिंदी वालों आप लेख लो मुल लेगोना खपत बराबर खर्च याद अगर लेना अच्छे से बहुत जरूरी फॉर्मूला है एक परसन तो इस पर आना ही है ठीका ना जिसकी किसमत खराब उसकी सिप्ट में नहीं आएगा पकी सबकी सि अब तक आपने सभी मेरे लेक्टर अच्छे से लिये हैं चीजों को सिक आया तो नहीं सिक रहे तो देखो एक भी परसन नहीं बन सकता वो तो मैं क्या किसी बीटिटर से आप पर लोगे तो भी नहीं बने गाए तो ठीका ना तो अभी बात को अराम से गोर करते हैं तो अब आपको पता है पर्शंटेज का साइन अटाएंगे तो सो से निचे आएगा मतलब सो इसके गुनां तीन सो यह कटा तो कितना है आप यह वन बाई सिक्स यहन की पहले यह चैथा अब यह बड़ा है चैने एक बड़ गया निकितना हो गया अभी आप आओ सी पे सी मतलब गडनाओ याप कंसेप्स्टन यन्की खपत बे खपता साथ और बारा परसंट साध की वैली होती है एक बट्याट यहन की पहले आँठ था और अब आठ में से एक खम हो गया मतलब कितना आगया साथ अभी देखो इन दatoonों का गुना ही तो बता है एक्समेंस रेंगे iron PayPal आप साथ साथ कितना होता आपका उनसास क्या दिक्कत आप बोलोगे सर जी यहां पे इंक्रीमेंट हो रहा है इंक्रीमेंट परसंटेज कितना होगा एक बढ़ा है किस पर बढ़ा है 48 पर मल्टिपलाए बच्चे 100 अब कोई दिक्कत ने इस डिवाइड का आप स्वल्व कर लेना आपका राइट अंसर आ जाएका कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं यह जैसे आपको यह बताएं कि चार के बाड़े से कैसे न करे तो यह पच्छिस बार यह बार बार अब यह आप बा कर ओकारा हते हैं मतलब मतलब ट्राइंगल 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 आधार मतलब है इस इंगलिस के लिए बहुत मतलब है फा effic ठीक है देखो एक पार्डियंगल लाग और हीजिए क्यों चैनल का मैंवत्टिपरसेंट इंक्रीज कर दिया गया है ठीक और इस उसकी जो थो है उसको 30% decrease कर दिया रहा है तब उसके एरिया में परतिसर चेंज कितना हुआ है एरिया चेंज परसेंट कितना होगा तो बाराम से बता दें कोई दिक्कत वाली बाद नहीं देखवा जाओ तो इसका बीब बेस बेस में क्या है ट्वन्टी परसेंट कि वैल्य वाई फई यानि इन कि पांच था बढ़ादिया की पांच से उसने 1 उपरती ते हैं, मतलब बढ़ाती है याने कितना वैच है फिर जाक हाइट, हाइट के लिए हम लिखते हैं एच, ठीक है? इसको 30% 30% की वैलियो थे, 3 वट्टे दस यानि की पहले कितना था? 10 10 में से 3 वैज्ट यानि अब कितना है? 7 ठीक है अब देखो इसका से तरय होता है आप आप लोका सफ़ेखलftig एक बट़े दोखना भाषक कुछ का बेस्ब मैं बहुता होता है मैं बोलहां हो एक बट़े-डो आ नहीं हैं पे पुछर्फ कुछ पी लेना नहीं है इसी में कुछ घिfund को इस्टा सब्सक्राइब बोलना नहीं चाहेंगे फालतों मैं आपको और समझोगे चलो देखो अभी देखो इस वाली साइड से इस वाली साइड का कुछ कट रहा हां जी बिलकुल कट रहा है ये 6 दो के पाड़े से कितने बार कट गया 5 वार पांस गुणा पांस कितना है या 25 ये 25 अभी बच्चों आप हमें बता दो पहले इसका अरिया कितना था 30 और अभी इसका अरिया कितना है 21 कितना ये दिख्रीज हो गया decrement percent हम आपको यहाँ बताना जाएंगे आप बोलोगे सर जी 4 decrease हो गया कितने से हुआ बच्चे 25 से multiply always कितना लगाते हो 100 cancel करोगे 25 से 100 को 4 बार और 4 multiply 4 multiply 4 16 percentage will be your right answer of this question तो एकदम बिल्कुल इत्मिनान से बिल्कुल अराम से एकदम तसली से मैंने आपको यह चीज़ें समझाई है ठीक है तो इन चीज़ों पर work करना आप ठीक है हरम आपको इतना क्या बोलते हैं रिसेन के साथ इतना सिद्ध से पढ़ाने वाले हैं कि जो चीज़ आप मुझसे सिख जए तो काफी ज़ादा आप अतनी mathematics के hold बना लो एक आप मेरे साथ में यह सिखोगे कि मैं बहुत ही कम फॉर्मूले के साथ आपको mathematics के hold बना दूँगा अब देखो मैं आपको यह तो नहीं बोलना चाहूँगा आप मैंट्स को फार के रख दोगे उडा के रख दोगे वो तो देखो सिर्क बोलने की बाते हैं और कई बार वो मुझसे चीज़े निकल जाती है बट हम इतना आपको बोलते है mathematics में आप good score करोगे mathematics में आप 90% to 100% आपको perfect बना दिया जाएगा इतना आपको बना दिया जाएगा कि मैंट्स में आप good score कर क्या होगे ठीक है ना कोई बीज में अग्जाम आ जाता है तो उस करना कुछ कर नहीं सकता अभी हमारे टार्गेट पे जैसे MTS है ठीक है तो MTS की चीज़ें जैसे आप यह मानो हाथ MTS का सब्सक्राइब कर दिया जाएगा उस से अगले एक या दो महिने आपका ऐसे और पूरा हो जाए गए बहुत जल्दी करने वाले हैं कोई ऐसे लेके बैठे रहने वाले मेरा काम है एक बार आपको मैथमेटिक्स इस चैनल पर अच्छे से बेदेना ताकि जिस बच्चे को भ आपको पड़ाया गया था एक रम आराम से एक्स्ट्रेंब करां उसे कोई बंदवाजी नहीं है ठीक है तो इस लोडियो लेक्टर में सिर्फ इतना ही विडियो में तब तक के लिए जाहिंगे ज़ारत